नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अचानक दिल्ली रवाना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात के बाद अचानक दिल्ली के लिए रवाना हो गए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अचानक दिल्ली जाने को लेकर राजनीतिक गलियारों में कई तरह की अटकलें लग रही है। उल्लेखनीय है कि बुधवार को कैबिनेट की बैठक में 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण पर फैसला के बाद से प्रदेश की राजनीतिक हलचल तेज हो गई है। इस बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्यपाल से मुलाकात की और शाम को दिल्ली रवाना हो गए। हेमंत सोरेन के अचानक दिल्ली दौर को लेकर राजनीतिक गलियारों में तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। राज्यपाल रमेश बैस से मिले cm Hemant सोरेन। Jharkhand में एक बार फिर मुख्यमंत्री आवास और राजभवन चर्चा में है। इस बार चर्चा का आगाज गुरुवार की दोपहर दो बजकर दस मिनट से शुरू हुई, जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने आवास से निकलकर सीधे राजभवन पहुंचे। इस दौरान राजनीतिक गलियारों में कयास का दौर शुरू हो गया। राजभवन में राज्यपाल रमेश बैस के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की करीब 40 मिनट तक बातचीत हुई। दोपहर करीब दो बजकर पचास मिनट पर जब मुख्यमंत्री का काफिला राजभवन से निकला तो हेमंत सोरेन गाड़ी के अंदर से हाथ हिलाते हुए आवास के लिए निकल गए। बता दें, मुख्यमंत्री ने मीडिया से बात नहीं की, लेकिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा राज्यपाल को सौंपा गया दो पेज का ज्ञापन जरूर सामने आया। इस ज्ञापन ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में जारी वर्तमान सियासी संकट को दूर करने के लिहाज से निर्वाचन आयोग के द्वारा भेजे गए मंतव्य की एक प्रति उन्हें उपलब्ध कराने की इच्छा जाहिर की है। Jharkhand में बड़ी आबादी के पास 1932 का खतियान नहीं। Jharkhand कैबिनेट ने प्रदेश में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीयता को परिभाषित करने का निर्णय तो ले लिया है, लेकिन इसमें अभी कई अड़चने हैं। बड़ी आबादी के पास 1932 का खतियान नहीं है और इस कारण Jharkhand के कई सांसद विधायक भी खुद को स्थानीय नहीं साबित कर पाएंगे। यहाँ तक कि कैबिनेट में शामिल कई मंत्री भी गैर झारखंडी कहे जाएंगे और बड़े पैमाने पर विधायकों का भी यही हश्र होगा। इसके साथ ही सरकारी दफ्तरों में बबुओं से लेकर अफसरों तक के सामने यही समस्या आएंगी। दरअसल Jharkhand के कई जिलों में तो 1960 एवं 1970 में सर्वे हुआ है, 1932 में नहीं। इन जिलों के लोगों के सामने बड़ी समस्या आएगी। हालांकि अभी राज्य सरकार के पास समय भी है। कैबिनेट में जारी संकल्प के आधार पर विधेयक तैयार करने के क्रम में त्रुटियों के निराकरण का प्रयास किया जा सकता है। जे टेट से पहले शिक्षक नियुक्ति से वंचित होंगे पाँच हजार प्रशिक्षित स्टूडेंट। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन से पहले प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति होने से शिक्षक प्रशिक्षण पूरा करने वाले लगभग पाँच हजार छात्र छात्राएं प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने से वंचित हो जाएंगे। बता दें, राज्य में छह साल से यह पात्रता परीक्षा नहीं होने का खामियाजा ये छात्र छात्राएं उठाएंगे।
स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पचास हजार सहायक आचार्य के पदों में पहले चरण में छब्बीस हजार छः सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का निर्णय लिया है। Jharkhand सरकार के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इस पर अपनी स्वीकृति भी प्रदान कर दी है। शेष पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया जेटेट आयोजन होने के बाद शुरू की जाएगी। हेमंत सरकार को झटका, राजभवन ने लौटाया विधेयक। राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य सरकार के एक और विधेयक पर अपनी स्वीकृति नहीं दी है। राजभवन ने गुरुवार को दो त्रुटियों को आधार बनाते हुए Jharkhand कराधान अधिनियमों की बकाया राशि का समाधान विधेयक 2022 वापस कर दिया। कहा गया है कि विधेयक के अंग्रेजी और हिंदी के प्रारूप में अंतर है। साथ ही इंगित की गई त्रुटियों में सुधार करते हुए दोबारा विधेयक भेजने को कहा है। अब राज्य सरकार को न केवल उसमें सुधार करना होगा, बल्कि विधानसभा से दोबारा पारित कराकर भेजना होगा। यह विधेयक विधानसभा के इसी मानसून सत्र में पारित हुआ था। बता दें, राजभवन ने Jharkhand कराधान अधिनियमों की बकाया राशि का समाधान विधेयक 2022 में त्रुटियां इंगित करते हुए कहा है कि इसके अध्याय दो के कॉलम तीन में एक सारणी है, जिसमें मामलों के तीसरे प्रकाश में जहां विधेयक के अंग्रेजी प्रारूप में एक और बी खंड है, वही हिंदी में क्रमशः क और ख की जगह एक और दो कर दिया गया है। cm Hemant ने नवनियुक्त माध्यमिक शिक्षकों को दी बधाई। Jharkhand की राजधानी रांची के मुख्यमंत्री आवासीय परिसर में नवनियुक्त माध्यमिक शिक्षक 2019 बैच की ओर से आभार कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस मौके पर सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य का मुखिया होने के नाते हम एक ओर राज्य को बेहतर दिशा देने का काम कर रहे हैं, वहीं व्यवस्था में वर्षों से चली आ रही खामियों को दूर करने का प्रयास भी लगातार जारी है। पूर्व सरकारों की गलत नीतियों का खामियाजा राज्यवासियों को भुगतना पड़ा है। Jharkhand में 1932 खतियान को लेकर जश्न का माहौल। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जेएमएम सुप्रीमो शिबू सोरेन से आशीर्वाद लेते हुए कहा कि बाबा 1932 का खतियान आप ही का then है। उन्होंने कहा कि हमें हक और अधिकार के लिए लड़ना सिखाया था, आज उसी का असर है कि हेमंत सोरेन के नेतृत्व में पूरा राज्य गौरव और सम्मान के साथ झूम रहा है। Jharkhand कैबिनेट से 1932 के खतियान का प्रस्ताव पारित होने के बाद पूरे राज्य में जश्न का माहौल देखा जा रहा है। गोड्डा में जेएमएम कार्यकर्ताओं ने जुलूस निकाला। इस दौरान मांदर और ढोल की थाप जमकर थिरकते हुए जश्न मनाया। cm Hemant ने गुरुजी से लिया आशीर्वाद, राज्यपाल से मुलाकात कर गए दिल्ली। Jharkhand कैबिनेट से 1932 के खतियान का प्रस्ताव पारित होने पर सीएम हेमंत सोरेन ने अपने पिता गुरुजी शिबू सोरेन से आशीर्वाद लिया। वहीं राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। बता दें कि सीएम ने राज्यपाल को पत्र लिखकर निर्वाचन आयोग के मंतव्य की जानकारी जल्द देने की अपील की है। Ranchi के मोराबादी स्थित आवास में अपने पिता पूर्व मुख्यमंत्री एवं वर्तमान राज्यसभा सांसद दिसोम गुरु शिबू सोरेन से मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने उन्हें 14 सितंबर 2022 को संपन्न हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में 1932 खतियान आधारित Jharkhand का स्थानीय निवासी की परिभाषा एवं पहचान के लिए विधेयक 2022 के गठन की स्वीकृति दिए जाने एवं अन्य बड़े निर्णयों के संबंध में अवगत कराया। दुर्गा पूजा में विधि व्यवस्था के लिए पुलिस अधिकारियों से चर्चा। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने कहा है कि दुर्गोत्सव पर सरकार व प्रशासन के निर्देश का पालन पूजा आयोजक करे। Ranchi के एसएसपी और सिटी एसपी अंशुमान कुमार ने गुरुवार को Ranchi महानगर श्री दुर्गा पूजा समिति के प्रतिनिधियों से भेंट की। प्रतिनिधियों ने दुर्गा पूजा के दौरान विधि व्यवस्था, भीड़ नियंत्रण समेत पंडाल के आसपास पुलिसकर्मियों की तैनाती पर चर्चा की। समिति के मुख्य संयोजक सह अध्यक्ष डॉक्टर अजीत कुमार सहाय ने बताया कि दो साल के बाद सभी आयोजक उत्साह के साथ पूजा तैयार में जुटे हैं। राजस्व उप निरीक्षक आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर। Jharkhand राजस्व उप निरीक्षक शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। इससे जाति, आय व आवासीय प्रमाण पत्र बनाने का काम, जमीन हस्तांतरण व म्यूटेशन तथा सड़क परियोजना से संबंधित जमीन अधिग्रहण के कार्य प्रभावित होंगे। Jharkhand राजस्व उप निरीक्षक संघ के राज्य अध्यक्ष अमर किशोर सिंह ने कहा है कि संघ लंबे समय से अपनी मांगों के लिए संघर्ष कर रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। मांगों को लेकर एक दिन पहले कर्मियों ने राजभवन के समक्ष प्रदर्शन किया था। संघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री सचिवालय में जाकर उप सचिव को मांग पत्र भी सौंपा और बताया कि मांग नहीं माने जाने पर हड़ताल जारी रहेगा। पूजा सिंघल के पति समेत चार पर गिरफ्तारी की तलवार। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में 113 दिन से जेल में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के कारोबारी पति अभिषेक झा व आरोपी तीन इंजीनियर पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। गिरफ्तारी से बचने के लिए अभिषेक के साथ खूंटी विशेष प्रमंडल के तत्कालीन कार्यपालक अभियंता शशि प्रकाश ने अग्रिम जमानत याचिका दाखिल की है। वहीं आरोपी तत्कालीन सहायक अभियंता राजेंद्र जैन की अग्रिम जमानत अर्जी अदालत ने खारिज भी कर दी है। Jharkhand में पचास हजार शिक्षकों की बहाली जल्द, शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो गुरुवार को ओरमांझी स्थित आरटीसी कॉलेज दरदाग पहुंचे। उन्होंने कहा है कि सरकार पचास हजार शिक्षकों की जल्द बहाली करेगी। छात्र छात्राओं को खतियान और आरक्षण से लाभ नहीं होगा। लाभ प्राप्त करने के लिए ईमानदारी से पढ़ाई करनी होगी। कॉलेज के शिक्षकों से कहा है कि आप सभी का योगदान भुलाया नहीं जा सकता। मंत्री ने कहा है कि अच्छे अंक से पास करने वाले छात्र छात्राओं को सरकार निःशुल्क उच्च शिक्षा दिलाएगी। वहीं पूर्व सांसद रामटहल चौधरी ने सरकार द्वारा कराए गए कामों की सराहना की। उन्होंने कहा है कि सरकार ने घोषणा पत्र में जो बात कही थी वही पूरी कर रही है।
Jharkhand में सुखाड़ से निपटने के लिए ग्रामीण विकास विभाग करेगा पहल। Jharkhand में सुखाड़ की स्थिति से निपटने के लिए ग्रामीण विकास विभाग पहल करेगा। जल समृद्धि योजना के तहत जितने भी नदी नाले बंद हैं उसका जीर्णोद्धार होगा ताकि सुखाड़ की स्थिति उत्पन्न ही न हो। वर्षा नहीं होने पर भी इनमें किसानों को पानी मिल सकेगा और सुखाड़ से लोग प्रभावित भी नहीं होंगे। यह कहना ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का है। वे गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में मनरेगा के सीएफपी कार्यक्रम के उद्घाटन समारोह में बोल रहे थे। मंत्री आलम ने कहा है कि इस साल भी कम बारिश होने से किसान परेशान हैं। सरकार ने बंद नालों के जीर्णोद्धार का काम शुरू कर दिया है, लेकिन हम उसमें सफल नहीं हो सके हैं। गढ़वा में बुजुर्ग की गला काटकर हत्या। Jharkhand के गढ़वा जिले में श्री बंशीधर नगर उटारी थाना अंतर्गत जंगीपुर में एक व्यक्ति की गला काटकर हत्या करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। जंगीपुर के स्टेशन रोड में जंगीपुर निवासी 60 वर्षीय दसू मेहता की हत्या गला काटकर कर दी गई। घटना सुबह साढ़े चार बजे की है। घटना के बाद क्षेत्र में सनसनी फैल गई। घटना के बारे में स्थानीय लोगों ने बताया है कि दसू मेहता चाय पीकर टहलने स्टेशन की ओर जा रहे थे, तभी अचानक एक बाइक पर तीन लोग सवार होकर आए, चाकू से उनका गला काट दिया। पारामेडिकल संस्थानों में प्रवेश परीक्षा के लिए आज से भरे फॉर्म। राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी फार्मेसी तथा पैरामेडिकल संस्थानों में नामांकन के लिए आयोजित होने वाली पैरामेडिकल प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए शुक्रवार से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 29 सितंबर निर्धारित की है। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन में 30 सितंबर तक किसी प्रकार का संशोधन कर सकेंगे। यह प्रवेश परीक्षा Ranchi के विभिन्न केंद्रों पर 16 अक्टूबर को आयोजित की जाएगी। Jharkhand डीजीपी की चेतावनी, तुरंत सुधर जाए पुलिस अफसर, बेवजह मामले लटकाने वाले पुलिस अफसर चिन्हित किए जाएंगे। Jharkhand डीजीपी नीरज सिन्हा के आदेश के बाद सभी डीआईजी लंबित मामलों के कारण व अनुसंधान की प्रगति की जानकारी लेने में जुटे हुए हैं। बुधवार को ही Ranchi के एसएसपी किशोर कौशल ने पुतांग के थानेदार अरविंद सिंह को इसलिए निलंबित कर दिया कि उन्होंने एक साल तक ठगी के एक मामले में आवेदन को दबाए रखा। प्राथमिकी दर्ज नहीं करने, आवेदन दबाए रखने का यह कोई बात नई नहीं है। दूसरा मामला Ranchi के ही बरियातू थाना का है, जिसमें शिकायतकर्ता ने लोकायुक्त, एसएसपी व डीआईजी से लिखित शिकायत की है कि कोर्ट के दो दो आदेश के बावजूद बरियातू थानेदार ने प्राथमिकी दर्ज नहीं की।
Jharkhand में 60 प्रतिशत आबादी के पास खतियान नहीं। Jharkhand में स्थानीयता को एक बार फिर से परिभाषित करने की कोशिश शुरू हुई है। इसके पूर्व पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के कार्यक्रम में ऐसी कोशिश हुई थी। फिर बवाल इतना बढ़ा कि बाबूलाल मरांडी को मुख्यमंत्री के पद से हाथ धोना पड़ा। Jharkhand में एक बड़ी आबादी के पास 1932 का खतियान नहीं है। इसके दायरे में सांसद विधायक भी आते हैं, वहीं कैबिनेट के मंत्री भी हैं। हेमंत सोरेन सरकार की आधी कैबिनेट बाहरी साबित हो जाएगी। एक आकलन के अनुसार 60 प्रतिशत आबादी के पास 1932 का खतियान नहीं होने की बात सामने आई है। हेमंत सरकार सत्ता जाने के डर में स्थानीयता पर हड़बड़ी में लिया निर्णय। Jharkhand सरकार द्वारा कैबिनेट से पारित 1932 के खतियान आधारित स्थानीय एवं नियोजन नीति सत्ता जाने के डर से हड़बड़ी में लिया गया निर्णय है। यह बातें Jharkhand उलगुलान संघ के केंद्रीय संयोजक अलेस्टेयर बोदरा ने एक प्रेस बयान जारी कर कहा। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री को यह स्पष्ट करना चाहिए कि विधानसभा में उनके द्वारा 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति के वैधानिकता पर सवाल खड़ा करने वाला वक्तव्य सही था या वर्तमान में मंत्रिपरिषद द्वारा पारित स्थानीय नीति न्याय संगत है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री की अगुवाई में Jharkhand सरकार द्वारा झारखंडी भावना से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। इंडियन क्रिकेट टीम के हर मैच का मोराबादी में होगा लाइव प्रसारण। Ranchi में क्रिकेट प्रेमियों को देखते हुए नगर निगम ने एक नई पहल की है। Ranchi नगर निगम के द्वारा अब इंडियन क्रिकेट टीम के हर मैच का लाइव प्रसारण मोराबादी में लगे 11 स्क्रीन पर किया जाएगा। इसकी शुरुआत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच से होगी। मौसम खराब रहने पर लाइव प्रसारण नहीं किया जाएगा। निगम का कहना है कि एशिया कप में भारत और पाकिस्तान के बीच हुई मैच का लाइव प्रसारण किया गया था। मोराबादी में हजारों लोग जमा हुए थे। शहर में क्रिकेट को लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह है। खेल को बढ़ावा और लोगों के मनोरंजन को देखते हुए इसकी शुरुआत की जा रही है। अपर नगर आयुक्त के नेतृत्व में निगम की टीम काम कर रही है। यूपीएससी की सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा 16 से Ranchi में। संघ लोक सेवा आयोग नई दिल्ली द्वारा आयोजित सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2022 16 सितंबर से शुरू होगी। परीक्षा 16 सितंबर से 18 सितंबर एवं 24 सितंबर से 25 सितंबर तक होगी। प्रथम पाली सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक एवं द्वितीय पाली दोपहर 2 बजे से संध्या 5 बजे अपराह्न तक होगी। बता दें, Jharkhand की राजधानी Ranchi में परीक्षा केंद्र निर्मला कॉलेज डोरंडा में आयोजित होगी। परीक्षा केंद्र पर कदाचार मुक्त वातावरण में परीक्षा का आयोजन कराने एवं विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक द्वारा पुलिस बल एवं पुलिस पदाधिकारी के साथ दंडाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है।
Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालयों में चार चार शिक्षिकाओं की होगी नियुक्ति। Jharkhand में संचालित संतावन Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालयों में चार चार शिक्षिकाओं की नियुक्ति होगी। यह नियुक्ति अनुबंध पर होगी। बुधवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य कार्यकारिणी की हुई बैठक में इस पर सहमति बनी है। साथ ही इन विद्यालयों में शिक्षकेतर कर्मियों को आउटसोर्स पर बहाल करने पर भी सहमति बनी। बैठक में तय हुआ है कि इन विद्यालयों में होने वाली नियुक्ति में सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों को Jharkhand से मैट्रिक और इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। बीआरपी सीआरपी के मानदेय के लिए भेजा जाएगा प्रस्ताव। राज्य कार्यकारिणी की बैठक में समग्र शिक्षा अभियान के चालू वित्तीय वर्ष में केंद्र से स्वीकृत बजट की जानकारी दी गई। कार्यकारिणी में यह राशि खर्च करने पर स्वीकृति भी प्रदान की। साथ ही राज्य में कार्यरत प्रखंड साधन सेवियों व संकुल साधन सेवियों के मानदेय में 10 प्रतिशत की हुई वृद्धि पर राज्य बजट से अतिरिक्त राशि की मांग के लिए प्रस्ताव कैबिनेट को भेजने का निर्णय लिया गया। बता दें कि वर्ष 2019 में इनके मानदेय में 10 प्रतिशत की वृद्धि की गई थी। केंद्र से यह राशि स्वीकृति नहीं होने पर Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद इस अतिरिक्त राशि का वहन अपने अतिरिक्त स्रोत से कर रहा था। भारतीय रेलवे हवाई जहाज से करवा रही राजस्थान दर्शन। इस साल अक्टूबर में ही सारे पर्व त्यौहार खत्म हो जाएंगे। त्यौहार के बाद हल्की ठंड के बीच राजस्थान की सैर करना चाहते हैं तो आपके लिए फ्लाइट पैकेज तैयार है। बता दें, आईआरसीटीसी ने इस पैकेज का नाम पधारो राजस्थान दिया है। राजस्थान की सैर कराने के लिए हवाई जहाज 4 नवंबर को उड़ान भरेगा। Ranchi से शुरू होने वाले इस हवाई सफर के लिए धनबाद और बोकारो समेत राज्य के दूसरे शहरों के यात्री आसानी से टिकट बुक करा सकते हैं। गिरिडीह में जाति प्रमाण पत्र के लिए पैसे की मांग पर विरोध। गिरिडीह के राजधनवार के उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय चुजखो में जाति आवासीय व आय प्रमाण पत्र बनाने के एवज में पैसे मांगने व एमडीएम में गड़बड़ी बरतने पर ग्रामीणों ने जमकर हंगामा किया। स्थानीय मुखिया कार्तिक पासवान, माले नेता क्यूम अंसारी तथा स्कूल अध्यक्ष नौशाद आलम के नेतृत्व में ग्रामीणों ने स्कूल के सचिव जावेद अंसारी पर सरकार के नियमों के विपरीत विद्यालय के संचालन कराने का आरोप भी लगाया है। मंचलों को रोकने के लिए स्कूल कॉलेज के बाहर तैनात रहेंगे शक्ति कमांडो। Ranchi के स्कूल कॉलेज गेट के बाहर मंचलों का जमावड़ा लगा रहता है। ऐसे में छात्राओं के साथ अक्सर छेड़छाड़ आम बात हो गया है। Ranchi पुलिस ने ऐसे मंचलों पर शिकंजा कसने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए एक प्लान तैयार किया गया है। इस प्लान के तहत स्कूल कॉलेज में होर्डिंग्स लगाई जाएगी। इस होर्डिंग में डीएसपी, शक्ति कमांडो, टाइगर मोबाइल और पीसीआर पुलिस का मोबाइल नंबर अंकित रहेगा।
होर्डिंग्स में अंकित नंबर पर फोन करने के बाद 15 मिनट के भीतर पुलिस की टीम मौके पर पहुंचेगी। छात्रा के साथ छेड़खानी करने वाले मनचलों को न सिर्फ पकड़ेगी बल्कि उसे जेल भी भेजेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.